नमस्ते, अगर आपके घर में हमेशा चिकन बनता रहता है और इस बार आप चाहते हैं कि मेहनत ना करनी पड़े, फिर भी टेस्टी बने और ज़्यादा मसालेदार ना बने, तो फिर आप ये वाली चिक, चिकन की रेसिपी ट्राई कीजिए। बहुत ही टेस्टी है और फटाफट बन जाती है। मुझे लगता है इससे आसान चिकन की रेसिपी आपको तो नहीं मिलेगी कहीं भी। तो इसके लिए पहले आप तेल गर्म कीजिए। कुकर में तेल गर्म करना है। तेल कोई भी आप ले सकते हैं, सरसों का या नॉर्मल। और फिर इसमें डालेंगे तेज़ पत्ता, काली इलायची, दालचीनी, मेज़, लौंग, काली मिर्च, इलायची डाल लीजिए और जीरा। और इसके बाद हम तुरंत डालेंगे प्याज। बारीक कटी हुई प्याज है, दो तीन प्याज हमने लिया है। और इसे डालने के बाद दो तीन सेकंड बस चलाएंगे, बस मिक्स करना है। और तुरंत से आप इसका ढक्कन लगा लीजिए और एक सीटी आने तक पकाइए। जैसे ही एक सीटी आए गैस बंद कर दीजिए। जब ढक्कन सीटी ठंडी हो जाए तो इसे आप खोल लीजिए। इसके बाद हमने फिर से गैस चालू कर लिया है धीमी आंच में, मीडियम फ्लेम पे। और फिर इसमें हम डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन को हमने ओखल में कूटा है और फिर डाला है। अदरक लहसुन को ज़्यादा देर नहीं पकाना, कुछ सेकंड पकाइए, फिर चिकन के पीसेस डाल लीजिए। चिकन में जब अदरक कच्चा लहसुन डाला जाता है ना तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और इसे ढककर पका लीजिए धीमी आंच में। कुकर का हमने ढक्कन ऐसे अंदर से नहीं लगाया था, सिर्फ ऊपर से रखा है। इसमें सीटी नहीं देना है तो ध्यान रखना, सिर्फ सीटी जो है वो प्याज में दिया है हमने, बाकी उसके बाद हम सिर्फ ढककर पकाएंगे। जब चिकन आधा पक जाए तो इसमें हम नॉर्मल से बेसिक मसाले डालेंगे जो कि हर सब्जियों में डलते हैं। धनिया पाउडर है, हल्दी पाउडर है, लाल मिर्च पाउडर। अच्छे से मिक्स कर लें और फिर इसे ढककर फिर से पकाएं। हाँ, आप चाहें तो इसमें कश्मीरी लाल मिर्च डाल सकते हैं कलर के लिए, वो भी ज़रूरी होता है चिकन में। तो इसे पकाएंगे ढककर, बीच बीच में आप खोलकर चलाते रहें ताकि वो नीचे से चिपके ना। जब आपको लगे कि काफ़ी सेवेंटी परसेंट करीब पक चुका है चिकन, तो इसमें आप नमक डाल लीजिए और टमाटर की प्यूरी। टमाटर की प्यूरी अगर आप चिकन में नहीं खाते हैं तो आप स्किप कर सकते हैं। और फिर इसे मिक्स करेंगे और फिर से इसे पकाएंगे ढककर। तो आप बीच बीच में खोल कर चलाते रहिएगा। तो ऐसे ही हमने ऊपर से ढक लिया है ढक्कन और फिर से पकाएंगे। अभी अभी टमाटर बहुत अच्छे से पका नहीं है, उस आधा करीब पक चुका है। फिर हमने डाल दिया इसमें गरम मसाले या चिकन मसाला। आपके पास दोनों है तो दोनों डाल लीजिए, अगर आपके पास सिर्फ एक है तो कोई एक डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स करें। अभी टमाटर को और पकना बाकी है, फिर से ढककर पकाएंगे। अब देखिए बहुत अच्छे से मसाले पक गए हैं, चिकन भी पक गया है और पूरा तेल सेपरेट हो गया अच्छे से। तो मतलब ये बहुत अच्छे से पक गया है। अब सब्ज़ी मतलब बनकर तैयार ही हो गई है। अगर आपको इसमें ग्रेवी करना है तो फिर पानी डाल लीजिए। अगर आपको ऐसी सूखी ही रखना है तो सूखी ही खा सकते हैं, ऐसी भी टेस्टी लगेगी। तो लेकिन अगर आपको चावल के साथ लेना है तो थोड़ा सा इसमें तो ग्रेवी बनानी पड़ती है, तो गर्म पानी का इस्तेमाल करें। गर्म पानी डालें, अच्छे से मिक्स करें और फिर से इसे ढककर हम पकाएंगे ताकि अच्छे से पक जाए पानी डालने के बाद। तो ये बहुत आसानी से बनता है। और देखिए मैंने मसाले बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं किए, सिर्फ खड़े मसाले जो हैं वो तो आप डाल लीजिए, उससे फ्लेवर अच्छा आता है, टेस्ट भी अच्छा आता है। और बाकी नॉर्मल से मसाले जो हमारे घर पे हैं। अब इसे सर्व करेंगे, धनिया पत्ती डालना ना भूलें ऊपर से। बहुत ही टेस्टी आप बना कर देखिए, पसंद आने पे लाइक और शेयर करें और अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करें जिन्हें ये चिकन वगैरह बनाना पसंद है और बहुत आसानी से वो बनाना चाहते हैं, तो ज़रूर शेयर करें। पसंद आने पे लाइक और शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। Thank you.